दोस्तों, अगर आप अपने घर के लिए एक बेहतर Geyser लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में बताई गई सभी जानकारी आपके लिए बेहद ही उपयोगी और महत्वपूर्ण होगी। दोस्तों, जब भी आप Geyser परचेज करना चाहते हैं तो सबसे पहला सवाल यही आता है कि Geyser इंस्टेंट Geyser लेना चाहिए या स्टोरेज Geyser लेना चाहिए। दूसरा सवाल, Geyser में कौन सा टैंक लेना चाहिए? और तीसरा सवाल होता है कि Geyser में कौन सा हीटिंग एलिमेंट्स लेना चाहिए। और चौथा सवाल होता है Geyser में बॉडी कौन सी लेनी चाहिए, मेटल बॉडी लेना चाहिए या फिर प्लास्टिक बॉडी। और पांचवा सवाल, Geyser में कितने स्टार रेटिंग का Geyser लेना चाहिए। दोस्तों, इन सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको बिल्कुल आसान तरीके से मैं बताने वाला हूं, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए ताकि आप अपने घर के लिए एक बेहतर Geyser परचेज कर सकेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास कुमार और आप देख रहे हैं VP advice यूट्यूब चैनल को। तो दोस्तों, इस वीडियो में सबसे पहला आपका सवाल था कि Geyser आपको इंस्टेंट लेना चाहिए या फिर स्टोरेज। तो दोस्तों, अगर आप bathroom में यूज करने के लिए Geyser परचेज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको स्टोरेज वाटर हीटर ही लेना चाहिए, इंस्टेंट वाटर हीटर बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इंस्टेंट वाटर हीटर जो है किचन के पर्पस के लिए होता है, bathroom के पर्पस के लिए स्टोरेज वाटर हीटर ही होता है। क्योंकि इंस्टेंट वाटर हीटर में तीन किलोवाट और साढ़े चार किलोवाट का हीटिंग एलिमेंट्स लगा होता है और इंस्टेंटली वो पानी गर्म करता है। लेकिन अगर आप स्टोरेज वाटर हीटर लेंगे तो उसमें सिर्फ और सिर्फ दो किलोवाट का हीटिंग एलिमेंट्स लगा होता है। दोस्तों, इंस्टेंट वाटर हीटर में कोई भी स्टार रेटिंग नहीं आती है, इसलिए एनर्जी जो है बहुत ज़्यादा खपत करता है स्टोरेज वाटर हीटर के मुकाबले। तो इसलिए अगर आप bathroom के लिए Geyser परचेज करना चाहते हैं तो यहाँ पे स्टोरेज वाटर हीटर ही लेना आपको ठीक रहेगा। दोस्तों, इंस्टेंट वाटर हीटर जब ज़्यादा सर्दी पड़ती है तो वहाँ पे काम करना बिल्कुल ही बंद कर देता है और आपको गर्म पानी नहीं मिल पाता है, और नतीजन यही होता है कि Geyser लगाने के बावजूद भी आप गर्म पानी से स्नान नहीं कर पाते हैं। इसलिए जब भी आप bathroom के पर्पज़ से वाटर हीटर लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको स्टोरेज वाटर हीटर लगाना चाहिए। दोस्तों, अगर सिंगल मेंबर का फैमिली है तो वहाँ पे आपको 10 लीटर का वाटर हीटर लेना चाहिए, दो मेंबर का फैमिली है तो वहाँ पे 15 लीटर, और उससे ज़्यादा तीन चार पाँच मेंबर का फैमिली है तो वहाँ पे आपको 25 लीटर का वाटर हीटर लेना चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो में इंडिया के top five best water heater की भी जानकारी देंगे, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें ताकि सभी जानकारी आपको बिल्कुल आसान तरीके से समझ पाएंगे। और इस वीडियो में इंडिया के टॉप फाइव वाटर हीटर की जो जानकारी देंगे वो बहुत ही इकोनॉमिकल सीरीज में कम पैसे में बहुत ही अच्छे क्वालिटी और फीचर्स के साथ आपको मिल जाएंगे। दोस्तों, अब बात करेंगे Geyser में कौन सा टैंक लेना चाहिए। तो टैंक तीन प्रकार के आते हैं, एक आता है कॉपर का टैंक, दूसरा आता है स्टील का टैंक और तीसरा आता है glass line coating tank. Polymer coating tank, aluminium coating tank भी आते हैं। ये सभी टैंक जो है ग्लास लाइन कोटिंग टैंक के ही श्रेणी में होते हैं।
तो कॉपर का, स्टील का अब टाइम नहीं रहा, नई टेक्नोलॉजी वाला ग्लास लाइन कोटिंग टैंक ही लेने में आपको फ़ायदा है। इस टैंक का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, ये हाई राइज बिल्डिंग और लो राइज बिल्डिंग दोनों जगह लगाया जा सकता है। जैसे आप हाई राइज बिल्डिंग में रहते हैं तो ग्लास लाइन कोटिंग टैंक अगर परचेज करेंगे तो वो टैंक को कोई भी नुकसान नहीं होगा और लॉन्ग लाइफ चलने वाला टैंक होता है। और ये एट बार प्रेशर का टैंक होता है। आपने देखा होगा पहले जो Geyser आते हों थे उसमें 3.5 बार प्रेशर का टैंक लगा होता था जो कि स्टील और कॉपर में होता था, लेकिन अब ग्लास लाइन कोटिंग टैंक जो होता है वो 8 बार प्रेशर के अंदर होता है और वो suitable for high rise building and low rise building and hard water protection होता है। यानी कि अगर आपके घर में खारा पानी भी आता है तो उस टैंक को कोई भी नुकसान नहीं होगा। दोस्तों नंबर थ्री, अब बात करेंगे हीटिंग एलिमेंट्स की। तो हीटिंग एलिमेंट्स Geyser में तीन प्रकार के आते हैं, एक कॉपर का आता है, एक स्टेनलेस स्टील इनक्लाई हीटिंग एलिमेंट्स और तीसरा glass line coating heating elements आता है। तो कॉपर, इनक्लाई या फिर glass line coating heating element, तीनों में से कोई भी आप परचेज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके घर में पानी में हार्डनेस ज़्यादा है, यानी कि खारा पानी ज़्यादा आता है, वहाँ पे पानी के अंदर टीडीएस कम से कम वन थाउजेंड से भी ज़्यादा है, तो वहाँ पे आपको इनक्लाई कोटिंग हीटिंग एलिमेंट्स या फिर glass line coated heating elements लेना चाहिए। वहाँ पे कॉपर हीटिंग एलिमेंट्स का Geyser बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। नंबर चार, Geyser में कौन सा बॉडी लेना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपके यहाँ मीठा पानी आता है, सॉफ्ट वाटर आता है, जिस पानी के अंदर टीडीएस एक हज़ार से कम है, वैसे पानी में तो आप मेटल बॉडी का Geyser लगाइएगा तो लॉन्ग लाइफ चलेगा। लेकिन जहाँ पे पानी का टीडीएस वन थाउजेंड से भी ज़्यादा है तो वहाँ पे आपको प्लास्टिक बॉडी का Geyser लेना चाहिए। दोस्तों प्लास्टिक बॉडी का Geyser मेटल बॉडी के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा कॉस्टली होता है, इसलिए अगर आपके घर में पानी के अंदर टीडीएस की मात्रा कम है, खारा कम है, तो वहाँ पे आपको मेटल बॉडी का Geyser लेने में ही ज़्यादा फ़ायदा है। स्टार रेटिंग की बात करते हैं तो स्टार रेटिंग फोर स्टार या फाइव स्टार का वाटर हीटर लेना चाहिए। सिंगल स्टार, टू स्टार और थ्री स्टार का वाटर हीटर बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। फोर स्टार का वाटर हीटर तीस परसेंट तक आपको एनर्जी बचत करती है, बिजली का बिल का बचत करेगा और फाइव स्टार वाटर हीटर जो है थर्टी फाइव परसेंट तक आपका बिजली का बिल कम करेगा। तो दोस्तों वाटर हीटर लेते समय इन सभी बातों का तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए। अब वीडियो में बात करेंगे इंडिया के top five best water heater brands और मॉडल की। दोस्तों इस टेक्निकल फीचर्स के साथ अगर आप मार्केट या ऑनलाइन से लोकल Geyser भी परचेज करेंगे वो भी लॉन्ग लाइफ और ज़्यादा चलने वाला Geyser होगा।
दोस्तों, इस वीडियो में हमने लिस्ट तैयार कर लिया है इंडिया के top five best water heater brands और मॉडल की। तो हमारे लिस्ट में नंबर फाइव पे है हेवल्स और हेवल्स का मॉडल आता है मोंजा ईसी। इसके inner tank glass line coating tank है और इसमें हीटिंग एलिमेंट्स भी glass line coated heating elements लगा हुआ है। दो किलो वाट का इसमें हीटिंग एलिमेंट्स आता है और आउटर बॉडी जो होती है इसकी मेटल की होती है। Four star rated a water heater है। इसमें आपको इंस्टॉलेशन फ्री होगा और पाइप भी साथ में कंपनी फ्री दे रही है। दो साल कंप्लीट Geyser की वारंटी आती है और पाँच साल इसके इनर टैंक की वारंटी आती है। दोस्तों, प्राइस आपको आठ हज़ार रुपये का पच्चीस लीटर का है और पंद्रह लीटर और दस लीटर का प्राइस जानने के लिए हमारे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे लिस्ट में नंबर फोर पे है Crompton और Crompton का मॉडल आता है एमिका टू ज़ीरो टू फाइव। इसमें पॉलीमर कोटिंग टैंक लगा हुआ है और कॉपर का हीटिंग एलिमेंट्स Geyser में लगा हुआ है। Five star rated water heater है। इसकी आउटर बॉडी मेटल की है। दो साल की Geyser की कंप्लीट वारंटी मिलेगी। सात साल इसकी टैंक की वारंटी आती है। इंस्टॉलेशन इसमें फ्री होगा, लेकिन पाइप का खर्च आपको अलग से पे करना पड़ेगा। प्राइस इसकी छः हज़ार पाँच सौ रुपये की है। दोस्तों, हमारे लिस्ट में नंबर थ्री पे है V.Guard और V.Guard का मॉडल आता है ई सी एन। ई सी एन में आपको पॉलीमर कोटेड टैंक मिलता है और एलिमल कोटिंग हीटिंग एलिमेंट्स इसमें लगा हुआ है। फोर स्टार रेटेड ये वाटर हीटर है। आउटर बॉडी इसकी मेटल की है। दो साल Geyser की कंप्लीट वारंटी मिलती है। थ्री ईयर हीटिंग एलिमेंट्स की वारंटी मिलती है और सेवन ईयर इसकी टैंक की वारंटी मिलती है। इंस्टॉलेशन इसमें फ्री होगा, लेकिन पाइप का खर्च आपको अलग से करना पड़ेगा। इसकी प्राइस सात हज़ार रुपये की है। दोस्तों, हमारे लिस्ट में नंबर टू पे है का और हायर का मॉडल आता है ई वन, जो कि U M C coating triple layer coating tank है इसमें और इनक्लाई का हीटिंग एलिमेंट्स लगा हुआ है। आउटर बॉडी इसकी मेटल की है। Five star rated water heater है। चार साल की इसकी कंप्लीट वारंटी आती है और सात साल इसकी टैंक की वारंटी मिलेगी। इंस्टॉलेशन इसमें आपको फ्री होगा, लेकिन पाइप का खर्च आपको अलग से पे करना पड़ेगा। 25 लीटर की इसकी प्राइस 7000 की है। 15 लीटर और 10 लीटर की प्राइस जानने के लिए आप हमारे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, हमारे लिस्ट में नंबर वन पे है बजाज और बजाज का मॉडल आता है पॉपुलर न्यू। इसमें आपको ग्लास लाइन कोटिंग टैंक मिलता है, साथ ही टाइटेनियम का एक और डुअल लेयर कोटिंग टैंक है। इसमें कॉपर का हीटिंग एलिमेंट्स लगा हुआ है। दो साल की कंप्लीट Geyser की वारंटी है। फाइव ईयर इसकी टैंक की वारंटी है। आउटर बॉडी इसका मेटल का है और four star rated water heater है। ये Geyser सन फ्लो टेक्नोलॉजी के अंदर आता है, तो दूसरे Geyser के मुकाबले आपको ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा गर्म पानी इस वाटर हीटर में मिलता है। और Geyser की इंस्टॉलेशन और पाइप दोनों चीज़ ही फ्री है। इसकी 25 लीटर की प्राइस छः हज़ार नौ सौ रुपये की है। दोस्तों, ये थे इंडिया के top five best water heater brands और मॉडल की जानकारी। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को कृपया लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।